हालो गाइस वेलकम टो माई चैनल एडे विट यास्मिन आज मैं आप लोग को बताऊंगी टीनी टाइकुंच का बेबी फूट और फूट नीबलर का रिव्यू तो चलिए देखते हैं तो यह है टीनी टाइकुंच का बेबी फूट और फूट नीबलर इसको एजे टीथर भी हैं तो इसको एजे डाइटल भी यूज कर सकता है तो यह एक्चुल भी मल्टी परपस भी हो सकता है इसमें थोड़ा डाइटल के जैसे साउंड आता है जो बेबी को अच्छा लगेगा तो यह टीनी टाइक कुछ का है और यह बहुत अच्छा कॉलीट का है यह बीपी चर और यह 0 month plus का है तो अगर आपका भी भी 0 month plus का है तो उसको use करा सकता है बड़ मेरी recommendation यह है कि after 3 months और 4 months से यह आप दे सकते है देखें यह orange color का है और यहाँ पर yellow color and green color तो यह multi color का है जो दिखने में अच्छा लग रहा है और अंदर में छोटा छोटा डैटल के sound के हिसाब से छ इसके उपर में cap लगा हुआ है तो पहले यह cap हम लोगो open करना है उसके बाद यह हम लोग use कर सकते हैं यह cap देखिए इस तरह की shape में है और बहुत ही अच्छा quality का है हम लोगो अभी cap को open करना है फिर देखिए यह एक food libeler है इसके अंदर में हम लोगो fruit और food डालना है और इ और यह बहुत ही soft है एक feeding bottle का टीट जितना भी soft है उससे भी कही ज़्यादा यह soft है तो ऐसा मत सोजिए कि यह बड़ा है तो baby कैसे इसको खा सकते हैं बड़ आराम से यह baby मूह में ले सकते हैं क्योंकि एक feeding bottle की टीट से भी बहुत ज़्यादा soft होता है इसको इस तरह से open करके इसके अंदर food या फिर food चोटा चोटा टुकरा करके डाल दीजिए और इसको बंद करके baby को दे दीजिए baby धीरे धीरे उसको enjoy करेंगे फिर इसको ऐसे lock कर देना है और यह ready है पुरा baby को देने के लिए baby इसको लेकर खेलेंगे भी और इसके अंदर जो food और fruit दिया रहाएग उसको enjoy भी करेंगे तो मेरे कहले से यह बहुत ही अच्छा है आप लोग यह try कर सकते हैं अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को like and share कर दीजिए और मेरे चलल को subscribe कर दीजिए thanks for watching